जहिन जय भारत में रेबल शदानन निर्मला जी आज का जो विशे हो आपके उपर है आप हमारी वित मंतरी हैं फाइन्स मिनिस्टर है और मैं आपके टीवी के एक प्राइवेट चैनल में दिये गए इंटर्वीव के उपर देख रहाता है और उसके उपर अपनी कुछ प्रत है मैं मुझे बहुत दुख हो रहा है कि पताने आपने एक अपकामिस के पड़ाई कैसे करी होगी आप जानते मैं में लोऑर मिल्ल कॉरास का मतलब क्या होता है या लोर का मतलब क्या इसकारtha आपको पता है मैं लोरी से प्रतात इख से द वो अपने बच्चों को आपके so-called इतने अच्छे government-aided education schools में पढ़ाएंगे, government-aided hospitals से उनके चिकिस्सा करवाएंगे, और आपके इतने अच्छे-च्छे आधुनिक facilities यो पिछले 7 years से BJP government प्रवाइड कर रही है, मैं इंडिया में, हम वर्ल्ड में बहुत अच्छे ranking में आ रहे हैं, जैसे कि BJP का graph बताता है, वास्तविक्ता क्या है वो तो हम लोग जानते है मैं, मैंने भी vote किया मैं, BJP कोई vote किया, लगातार दो बार vote किया, लेगिन मैं आप जैसे नेता हूँ कि जब सुनता हूँना मैं speeches, और आप लोग के आखड़ आपके जो data bank, आप ये data bank कहां से लाती है मैं, ये सोच कि मैं बहुत surprise रहता हूँ मैं, आपने बोला 6 लाग निवनता में, 18 लाग मैक्सिमम मैं, 18 लाग समझते हैं आप मैं, 18 लाग क्या होता है मैं, 18 लाग सो मैं एक अच्छे का से MBA का package नहीं है अनम मैं मैं, पर अनम का, वो भी टॉप इंस्टिट्यूट में पढ़के है, आपके so-called colleges से जो बच्चे निकलते हैं, MBAs, BTEC, आप जानते हैं कि package कहा से start होती है मैं, तो इसका मतलब ये सब lower middle class में आते होंगे आपके इसाब से, so-called good MBA, so-called good BTEC and MTEC, ये तो lower middle class से आते होंगे मैं, higher वाले कौन होते होंगे मैं, highly rich people, highly rich industrialists, upper middle class तो फिर आस्मान में रहने हैंगों, जमीन पर रहेंगे ही नहीं, अपने आखरे ठीक की जा मैं, दे से मुश्किल दौर से गुजर रहा है, आप किस तरह की statement दे रहें, आपने उस दिन बोला मैं मुद्रा लोन में, हमने इतने इतने लोगों को दिया, हमने उद्जोग वालों को दिया, हमने बुनकरों को दिया, मैं, आपने किसको क्या दिया, पेपरों मी दिया है क्या मैं, आपको मैं चैलेंज करता हूँ, निर्मुला सीतारों मैंटची, हम ऐफिशेली चैलेंजिंग यूँ हूँ, हंडिड यूथ लेके मैं आपके पस आने को त्यार हूँ, आपके अपने ये वक्तव्य सुना रहे हैं, आप लोगों को अंदर आईए, मैं, लोगों की बीच आईए, आपको तो भी तक लोवर मिट्लक्रास फैमली के डेफिनिशन नहीं मालूम है, और मैं, एक सवाल है मेरा आप से, अर्मोधी गवर्नन्स है, आप मुझे बताए, मैं, कि राजनीती एक सेवा है या नौखरी है, मेरे स्पीचिस बेसिकली मैं, कभी होते नहीं हैं, मैं लिख के कभी नहीं लाता मैं, जो मेरी खुद की फिलिंग्स है, मैंने अपने नाम में रेबल शब्द इसला है, क्योंकि जो गलत है, मैं तो बोलूँगा, मैं, I have the right to express my views, आप मुझे बताए, मैं, politics, राजनीती, इस इट, ये सेवा है, मैं, या नौखरी है, अगर सेवा है, तो मैं, आप लोग तंखों मत लीजे, मैं, और pension मत लीजे, इतनी high salary आप लोग की, इतनी facilities है, मैं, telephone calls की facility, AC की facility, बिजली की facility, driver की facility, high class train की facility, flights की facility, petrol की facility, मत लीजे, मैं, आप आईए, lower middle class family की तरह life को spend की जागर, आप सेवा करना चाहती है, मैं, और अगर ये नौकरी है, मैं, politics, अगर राजनीती आपनों के लिए मौकरी है, मैं, तो इसका कोई educational map dund होगा, मैं, कोई educational criteria तो होगा, मोधी जी, मैं आप से question पूछना चाहता हूँ, कि ऐसा कौन से degree ले लिया मैं, नीरमला सितारीमन जी ने, जो आप एक पहले इनको आप defense minister बनाते हैं, चन्द महीनों के बाद आप इन्हें ministry of finance दे देते हैं, अरे defense तो हमारी शक्ती परिक्षण की बात है, it is about our valor, it is about our strength, it is how much mentally fit we are, how much physically tough we are, how can you give a position, both the position to a same person, are they eligible for the same post, ma'am, sir, क्या ये दोनों same post के लिए eligible होते हैं क्या, मुझे लगा था कि आपने का था, अच्छे दिन आएंगे तो ठीक, आप criteria को बदलेंगे, sir, आपने तो criteria नहीं बदला, आपने तो दूसरे दलों के नेताओं को अपने party में लेके आगे, उनको भगवा रंग दे दिया, उनको नेताएं बना दी, मैं डेली में, जैनवरी मन्थ में इंटर्व्यू देख रहा था, अनुराग ठाकूर का, फेबररी में, देश के गदारों को गोली मारो, बड़ी अजीब बाते, highly educated है, क्रिकेटर हैं वो शायद, BCCI के हैं, और अमिशा के पुत्र, जो वो सेक्रेटरी बन जाते हैं, लोगों के उपर आपनों को बड़ा अच्छा लगता है, आपकी IT टीम के ज़्यादा तर लोग, राहूल गांदी को पपू, पपू, कपू करके बुलाते हैं, देखें, मैंने एक बास सीखा, अगर आपको हसना है ना, तो सबके साथ आसे, इव वन टो लाफ, लाफ विट अदस, डूंट राइ टो लाफ एट अदस, इड़संट शो यर गूड पॉलिटिक से, इट सो ज़ो पॉलिटिकल वेने डिटा, अभी प्रियंका गांधी जी ने बसों का इंतिजाम किया, तो बहुत सारा हुआ मजग गया, कि भाई, ये गाड़ियों टेंपो हैं, वो हैं, फलाना है, ठैका है, अरे सर, आप दोजार बसे लगा दीजे ना, चलो उन्होंने आटो दे दिये, टेंपो दे दिये, पर उनको कुछ फिलिंग तो रहा, वो दे तो रहें, आप लगा दीजे, दोजार गबले, चाराजार बसे, किसले रोग रखा है आपको, उन्होंने तो ये तक कह दिया, कि भाई हमारे बसों में आप बीजे पी का जंडा भी लगवा लें, गलत कर दिये, किसर, उसमें भी आप लोग सोर मचाना लग जा रहा है, ऐसा लगता है, जैसे, you are always ready to fight, instead of getting it worked, अच्छा देखें, मैंने नितिन गड़करी का भाशन सुना, टीवी में, ये लास्ट वीक की बात है, सर, उन्होंने का सोदेशी अपना हूँ, चलिए सर, अपना लेते हैं, पर मुझे बताएं, मेक इन इंडिया, और मेड बाई इंडिया, इन दोनों का डिफरेंस आपके मिनिस्ट्री का, कोई एक मिनिस्ट्र मुझे दे सकता है, गया, अप जमीन देते हैं, सैमसंग को, जमीन देते हैं, ओपो को, वीवो को, चाइनीज कमपनी को, साउथ कोरियन कमपनी को, वो आके अपना प्लांट लगाते हैं, इंडियन्स को हाईर करते हैं, और उसके बाद, उसके बाद, प्रोफिट जो हो उनका एकाउट में जाता है, सैररीज आता है इंडियम्स का एकाउट में, तो मुझे ये बता दे कौन सा making इंडिया है, सर, आप made in India कीजे न, आप अपने इंडस्ट्रीज लगाइए, आपको पैसा revenue अपने पास रोकिए अगर इतना दम होता न सर हमारे mechanism में आपको challenge कर रहा हूँ आप mcdonald's की तरह एक outlet बना लेते सर 25 रुपय का burger बेशने बला भी लाखो करोड़ों रुपए dollars में convert करके इंडिया से लेके जा रहा है आप छोड़िये mobile phone तो बहुत बड़ी बात है 20-20-50-50-50-000 की बात है आप burger बनवा दीजे सर आप breads बनवा दीजे revenue यहाँ generate करवा दीजे सर made in India कर दीजे what is making India सर आप कहते सोदेसी अपना foreign की company को आप जमीन एलोट कर रहे हो right और आप के तो चाइना का भिष्कार कर दो आप मुझे बता दे बीजेपी के कौन से नेता के पास इंडिया वालों का phone है सर और बीजेपी छोड़ी किसी भी party मैं यहाँ किसी और party का mouthpiece नहीं हूं सर क्योंकि मुझे देखा गया है मैं देखता हूं यह चीज़ अगर मैं आपके political किसी failure के बारे में बात करूं तो लोग तुरंद बोलेंगे भाई यह तो Congress का आदमी है इस वरी चीप सर इस सांड्स वरी चीप ठीक है सर आप से पहले हमने Congress को भी वोट दिया क्या गलत किया सर गलत क्या किया वह जो majority में आएगा उसको तो वोट देंगे न मुझे ऐसा लगता है कि आप opposition को भी नहीं टीकिने देते हैं वह एक social system है गौवर्नेंस के system है सर आप अच्छा गौवर्नेंस करेंगे पर एक मजबूत आप तो opposition कोई purchase कर ले रहे हैं आप लोग जोती रादित्य सिंधिया को आपने purchase कर लिया सर बुरा लगेगा सर सुनने में ऐसी क्या घुट्टी दे दी सर एक जटके में MP की government जो है वो collapse कर जाती है वो भी उस दौर में जब COVID-19 का दौर रहता है तब आप लोगों को COVID-19 का awareness नहीं होती तब आपको नहीं लगता कि लोगों की वीच आपको जाना चाहिए एमदाबाद में लाखों लोगों की भीड़ा आपने कर दिया नमस्टे ट्रम्प कर दिया सर क्या ये political failure नहीं है आ अब आत्म निर्भर है मजदूर कौन सा मर्सीडीज में घुम रहा है सर उनके पैर में फफोले किर रहे हैं मैंने देखा निर्मला जी ने एक स्टेटमेंट दी एक लेडी इस बेचारी सूटकेस में उसका बच्चा सूटकेस में बैठा हुआ गसीट के लिए जा रही है त ऐसा opposition को गालीयां देते रहेंगे आप लोग सर मोधी जी चायवाला पिम बन सकता है सुनाता देख भी लिया सर बराबर बाकी चाय वालों का क्या सर बाकी लोगों का क्या सर प्रवासी मज़ूर छोड़ी ये प्रवासी क्या होता है सर सब भरत्य मज़ूरी तो है हर पूरा किन के पास और किन के पास नहीं है मैं एक रिक्विस्ट करूँ गा सर आपको आप अपने मिनिस्टर्स को काइंट एक इंस्टरक्शन दे कि वो कुछ भी वक्ते बढ़ बे दिये बहुत बुरा दौर है सर इस बुरे दौर में कम से कम statements अच्छे दें कुछ अच्छा करना सकें तो अच्छा बोली लें लोग तो अपना करी लेंगे न सर सडक में बच्चा मर जा रहा है माबाप उसे carry कर रहे हैं इससे ज़ादा दुखसीति क्या हो सकती है सर ये कोई political बात थोड़ी है लेकिन मेरे एक सवाल हमेशा आपके साथ रहेगा सर कि आप एक बात का जवाब जरूर दें और जो भी लोग इस वीडियो को देख रहे हैं अगर आपका संपर किसी भी party से है Congress से है समाजवादी पार्टी से है त्रिनमल कॉंग्रेस के लोगों से कृपया मेरा वीडियो उन तक पहुँचा है और उनको बोलें कि पॉपोजिशन इसलिए कमजोर है केवल एक कारण है क्योंकि इन political groups के जितने भी लोग होते हैं न सर जो सो कॉल प्रदेश प्रवक्ता होते हैं सांबित पात्र से कैसे बहस कर रहा है मुझे खड़ा किजिए सर मैं बताता हूं सांबित पात्र से क्या बात करनी ये डेटा के साथ सुनीति रानी के साथ बात करना है मैं करूँगा सर मैं उनसे पूछूँगा उनका क्या education qualification था जो उने सिख्षा मंतरी बना दिया गया था मेरे पास बहुत मुद्दे हैं सर देश के करेंड मुद्दे हैं और सर चिंता मत किज़ेगा मुझे आप से कुछ help नहीं चाहिए सर financially मुझे आप से कोई help नहीं चाहिए आपके पार्टी से तो कम से कम कुछ भी नहीं चाहिए मेरे दोस्तों अगर आप ये वीडियो देखते हैं प्लीज शेयर कीजे मैं चाहता हूं कि एक बार मंच पे आने का मोगा मिले सर और अरनब गुस्वामी जी आप जो जिनको बुलाते हैं अगर आपको लोगों को बुलाना है बात करना है तो मिलें बात करें उनकी सुनें केवल चिलाने से आप अच्छा एंकर नहीं बन जाते सर I'm very sorry to say that is the worst type of journalism I've ever seen I'm very unhappy sir मुझे लगता था आपके अंदर spirit है पर आप तो लोगों को शोर मचा के चैनल ब्लॉक कर देते हैं उसको बाहर कर देते हैं What is this a way of journalism sir कि मेरे इस सवाल का जवाब दीजें मेरे इस क्या filmी filmी shooting कर दें क्या sir आप चलिए sir मुझे बुलाई आरनव जी एक बार अपने चैनल पे बुलाई ये मुझे 5 statistics पे बात करूँगा graph के साथ बाहर करूँगा data के साथ बात करूँगा आपके साथ उसके बाद अगर आपकी बोलती ना बंद कर दीना sir तो मेरे नाम बागी श्रदानन नहीं मैं BJP के अगेंस्ट नहीं sir मैं BJP governance के अगेंस्ट हूँ मुझे नहीं लगता भगवा पहनने से ही में हिंदुत का पैचान करा जाएगा मेरे अंदर बहुत हिंदुत हुए कमाल की बात देखे मेरी आखरी लाइन है गौर से सुनियेगा सर श्रदानन पती मेरा नाम है जाती से मैं ब्रामन हूँ पढ़ा हूँ क्रिश्चन स्कूल से सेंड मेरी इंगले शाय स्कूल और गर्व से कहता हूँ सर फादर हुआ करते हूँ वहाँ पे फादर गॉलवर्ट फटैडो अब नहीं रहे सर हमारे फॉर्मर प्रिंसिपल क्या कमाल की सिख्षा दिये सर इतने आईटियन से निकलते हैं सर कभी आप लों की जरुवत नहीं पड़ी सर मुझे ताज्यूब लगता है अंगूटा च्छाप के नीचे एम्टेक वाला बंदा काम कर रहा है रहा हम उनको सुन रहे है what the hell is going on सर कहा है आपके अच्छे दिन बुलाई है न सर एक बर चैनल में सही मुद्धे पे तुम्हें बात करूँगा जो नजायज बात लगती उसका तुम्हें करूँगा सर rebel हूँ तो rebel की तरह पेश आऊँगा जैन जै भारत अगले मुद्धा दो या तीन दिन के अंदर स्टैट्स के साथ आऊँगा सर और मेरे दोस्तों मैं दोबारा एक रिक्वेस्ट करता हूँ काइंडली अगर आप लोगों के पास कोई कॉंटेक्स से मेरे वीडियो तमाम पॉलिटिकल ग्रुप्स के पास भेजें एक मंच पे आने का मौका दें इन्हें बताऊंगा सर इन्हें बताऊंगा इन्होंने जारकंड के लिए क्या किया है इन्होंने बंगाल के लिए क्या किया है इन्होंने केरेल के लिए क्या रे उत्तरपदेश के लिए क्या क्या वो भी बता दूँगा हम भगवा में उत्तरपदेश में सबसे महेंगी बिजली हमारे या थी है यहना चेदिन